Hello friends, welcome to Akashvani tech. और आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे अपने लैपटॉप में cyberpunk गेम को खेल सकते हैं। अगर आपके पास intel i3 है, intel i5 है, तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि चलेगा या नहीं चलेगा। हम टेस्ट करने वाले हैं आज, क्योंकि देखिए जो जैसे ही गेम आता है तो बड़े-बड़े जो अमीर लोग हैं वो तो भाई ग्राफिक्स कार्ड ख़रीद लेते हैं महंगे महंगे कंप्यूटर से, लेकिन और फिर आते हैं हमारे मतलब मिड रेंज वाले, जो जी टी सेवन टेन हो गया, जी टी टेन थर्टी हो गया और जी टी सेवन थर्टी हो गया, तो ये आते हैं, ये मतलब लो वगैरह छेड़खानी करके सेटिंग के साथ, और ये भी जो है खेल लेते हैं। और फिर आते हैं भाई हमारे जैसे जो कि intel i3 है, आई फाइव है, तो कंपनियां जो है इनके लिए कोई जो है ग्राफिक्स कार्ड डिज़ाइन नहीं करती है। तो बस ये जो ग्रा जो आजकल के गेम्स आते हैं ना, वो मतलब हाई एंड के पीसी के लिए ही होते हैं। हम तो हम तो मतलब गरीब लोग ये सिलेंड्रिया G T Y C T खेल के खुश रहते हैं। तो आज इस वीडियो का मकसद यही है कि हम देखेंगे, टेस्ट करेंगे। मेरे पास intel i five eighth generation का है, सॉरी सेवन्थ जनरेशन का है intel i5, और intel HD six twenty मेरे पास ग्राफिक्स है, ठीक है। इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है, डेडिकेटेड ग्राफिक्स नहीं है। तो उसमें चेक करेंगे हम कि ग्राफिक्स मतलब कैसी परफॉर्मेंस रहती है। और पहले तो चल जाए वही बहुत बड़ी बात है, बाद बाद की बात है कि एफ पी एस कितनी आएगी। तो आज इस वीडियो में हम cyberpunk 2077, ठीक है, ये हम टेस्ट करने वाले हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस तरह की वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। ये चैनल ही मतलब गरीबों का है, मतलब मेरे जैसों का ही है, मतलब जो intel i3 मतलब छोटे मोटे ग्राफिक्स कार्ड है उनके लिए ये चैनल बेस्ट है। तो, तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो cyberpunk का गेम है वो चलता है कि नहीं। तो चलिए चलते हैं हमारे लैपटॉप की तरफ। चुके हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो मैं सबसे पहले तो अपना ग्राफिक्स कार्ड वो दिखा देता हूँ, अपना जो ए, क्या कहते हैं प्रोसेसर दिखा देता हूँ, मेरे ग्राफिक्स कार्ड ही निकल रहा है मुँह से। तो सबसे पहले हम मैनेज पे जाके और यहाँ पे दिखाते हैं आपको कौन सा जो हमारे पास प्रोसेसर है intel का। तो यहाँ पे डिवाइस मैनेजर में आप जैसे ही आप डिस्प्ले अडाप्टर्स पे देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं intel HD graphics 620 अभी अभी मेरे पास है। तो ये देख लीजिए। और आप इसे अपडेट भी कर सकते हैं यहाँ से ड्राइवर पे जाके, और यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन होगा तो यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। मैंने अपडेट किया हुआ है ऑलरेडी। तो चलिए, हमारा जो मैंने जो cyberpunk का गेम है वो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर कर लिया है हमारे इस लैपटॉप में। तो ये देखिए कि cyberpunk मैंने कर लिया है इंस्टॉल। तो यहाँ पे हम जाएंगे बिन में, और मैं एक काम की बात बता दूँ, जितने भी डॉट ई एक्स सी फाइल होती है ना, जो भी एप्लीकेशन होती है, हमेशा बिन फाइल के अंदर पाई जाती हैं। ये मतलब जनरल नॉलेज के लिए है। तो यहाँ पे मैं देखिए cyberpunk 2077 है, तो ये काफ़ी टाइम लग गया मुझे इंस्टॉल करने में। और पहले मैं बता दूँ इस गेम के बारे में कहाँ से डाउनलोड किया मैंने ये, भाई मैंने क्रैक है, मतलब क्रैक्ड वर्जन है ये, क्योंकि भाई इतने पैसे होते तो हम खरीद ही ना लेते ग्राफिक्स कार्ड, गेम क्यों खरीदते, तो क्रैक्ड वर्जन है। और ये इसका जो पैच है वो 1.03 का पैच है जो 10 तारीख को आया था, लेकिन इसका लेटेस्ट पैच आ चुका है। वो मैंने कोशिश की थी कि इसमें डाल दूं, पर वो डला नहीं मुझसे, तो मैं कोशिश कर रहा हूं जैसे ही डल जाएगा तो मैं उसकी भी वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। तो ये अभी मैं बता दूँ जो पैच वर्जन है इसका जो, तो इसमें 1.03 है इस, इसका पैच वर्जन। तो उसमें कुछ मतलब दिक्कतें आई हैं लोगों को, थोड़ा से एफ पी एस ज़्यादा नहीं मिल रहे जैसा उनका मतलब हार्डवेयर है। तो ये 1.03 है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं, राम का नाम लेके और अल्लाह का नाम लेके, वाहेगुरु का नाम लेके शुरू करते हैं हमारा गेम। क्लिक तो कर दिया मैंने, बाकी मुझे भी नहीं पता। और हमारा जो लॉन्चर है वो ऑन हो चुका है भाइयों, तो खुशी की बात है। और हमारा गेम चल गया है भाई <laughs> मतलब खुशी हो रही है बहुत अलग से। मुझे भी नहीं पता था ये चल जाएगा गेम, पर चल गया। थोड़ी इसकी आवाज़ कम कर देते हैं ताकि मैं अपनी रिकॉर्डिंग अच्छे से कर पाऊँ। पता नहीं चलेगा या नहीं आगे, तो इसकी थोड़ी रिकॉर्डिंग कम कर देते हैं आवाज़। तो गेम हमारा भाई चल पड़ा है, बहुत खुशी हो रही है देखिए। तो फाइनली जो है हमारा गेम चल गया है भाई, मुझे यकीन नहीं हो रहा। देखिए बिल्कुल सही चल रहा है, ये देखिए सेटिंग में दिखा देता हूँ आपको। ग्राफिक्स पे जाते हैं और टेक्सचर क्वालिटी यहाँ पे हाई कर रखी है पहले से ही, तो इसको लो कर देते हैं भाई। और नीचे देख लेते हैं जितनी भी क्वालिटी है वो लो है बिल्कुल। ये मीडियम है तो ये मीडियम ही रहेगी, इससे नीचे कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। रे ट्रेसिंग भाई इसमें चल जाए वही काफ़ी है, रे ट्रेसिंग कहाँ से करेंगे। तो बस यही है। और वीडियो में थोड़ा सा इसकी जो ये है रिजोल्यूशन बिल्कुल लोवेस्ट कर देते हैं, तो ये इसका सबसे लोवेस्ट रिजोल्यूशन है। और वर्टिकल सिंक्रोनाइजेशन ऑफ है, तो यहाँ पे मैं अप्लाई कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं फुल स्क्रीन कर देता हूँ ताकि बड़ा हो जाए गेम। तो फुल स्क्रीन हो चुका है और देखते हैं गेम चलता है कि नहीं। तो न्यू गेम पे क्लिक करते हैं, इजी खेलते हैं भाई।
तो ये पता नहीं क्या है। अच्छा नॉर्मद और स्ट्रीट किड कॉर्पो पता नहीं क्या है, तो ये कर खेलते हैं भाई नॉर्मल। तो चल तो रहा है भाई गेम, लड़के लड़की दोनों आ चुके हैं। तो मेरे ख्याल से ये लग नहीं रहा मुझे चल पाएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वो है, तो मतलब संघर्ष हो रहा है गेम का और हमारे लैपटॉप का, और गेम जो हमारा चल गया भाई। तो इसको नेक्स्ट करते हैं भाई, ठीक है, ज़्यादा करते नहीं है कुछ, एफ करते हैं नेक्स्ट। ओ तेरी ये क्या आ गया, इसको कपड़े पहनाने पड़ेंगे इसको। चलो भाई लड़का लेते हैं यार, क्या मतलब। तो काफ़ी बुरी तरीके से ये हैंग हो रहा है भाई, इसी में पता नहीं चलेगा या नहीं। तो स्टार्टिंग में ही मैं अगर लड़के को सिलेक्ट कर लेता तो शायद ये हैंग नहीं होता, तब ये बिल्कुल हैंग हो चुका है हमारा गेम। पर भी चलता ज़रूर है, ये बता दूँ मैं आपको, रन ज़रूर होएगा, पर एफ पी एस आपकी लो आएगी ज़्यादा आएगी वो मैं कुछ कह नहीं सकता। लेकिन यहाँ पे बुरी हालत है। और ये मेरे ख्याल से इसमें आठ जी बी रैम है और वो भी डी डी आर थ्री रैम है इसमें, ठीक है। अगर आपके पास इंटेल आई फाइव मतलब टेंथ जनरेशन भी है ना, तो ये गेम आपका चल जाएगा आराम से। और आपके पास D D R four RAM भी है ना, तो तब भी ये आपका गेम ईजिली चल जाएगा। और ये लीजिए भाई, जिसकी हमें मतलब डर था जिसका वही हुआ, वो cyberpunk 2070 है, फ्लैट फ्लैट लाइंड, ठीक है, मतलब बंद हो चुका है। तो चलिए एक बार और ट्राई करते हैं, क्या पता चल जाए भगवान का नाम लेके, क्योंकि इस बार हम लड़के को सिलेक्ट करेंगे तो वो बैक गए थे ना, उस वजह से थोड़ा सा दिक्कत आ गई। तो चलिए हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं गेम को और देखते हैं चलता है कि नहीं। इस बार हम लड़के को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। लड़कियां हमेशा मतलब काम ख़राब कर देती हैं, मजाक कर रहा हूँ, पर इस बार हम लड़के को सिलेक्ट करेंगे। तो फाइनली एक मतलब एटलीस्ट हमारी जो विंडो तो ओपन हो रही है। कई बार तो स्टार्टिंग में ही एरर आ जाता है कि भाई आपका गेम नहीं चलेगा, ये दिक्कत है। तो कम से कम हमारी स्क्रीन तो लोड हो रही है। तो करते हैं सेटिंग में ग्राफिक्स देखते हैं, क्या पता वापस से उसने हाई कर दी हो। टेक्सचर क्वालिटी लो, सब कुछ लो लो, और करते हैं न्यू गेम इजी, ये ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। बॉडी टाइप हम लड़के की सिलेक्ट करते हैं।
तो हम यहाँ पे एफ़ दबाते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं और यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं। अब शायद चल पाए। तो गेम तो भाई चल रहा है, देखो क्रैश हो रहा है, वो आपकी जो रिक्वायरमेंट वो पूरी नहीं हो पा रही है, ठीक है, मैनेज नहीं कर पा रहा। तो यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं हम। तो गेम चला तो है भाई, पता नहीं क्या पता फिर से क्रैश हो जाए, पर चला तो ज़रूर है। देखिए भाई चल गया, चल गया, चल गया, चल गया, ठीक है। तो जितने मेरे भाई हैं ना, टेंशन मत लो भाई, आई थ्री आई फाइव में चल जाएगा ये, कोई ज़्यादा बड़ा गेम नहीं है ये। जी टी ए सैन एंड्रियास को पीछे छोड़ो और इसको इंस्टॉल करो और ये चलेगा ज़रूर। मैं थोड़ा कैमरा ठीक कर लेता हूँ मैं। तो अभी लोडिंग हो रही है और वैसे ये जो हार्ड डिस्क पे चल रहा है तो उसकी आरपीएम जो है चौवन सौ आरपीएम है, तो वो भी बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप इसको एसएसडी में खेलेंगे तो मे बी शायद ये थोड़ा जल्दी लोड वोड हो जाए। तो अभी तक लोड, लोडिंग ही हो रही है। बैठे रहो भाई यहीं पे, पता नहीं कब होएगा। हार्ड डिस्क की यही ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है कि भाई लोडिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है। अब पता नहीं कब खुलेगा ये। चलो मैं एक बार वीडियो पॉज कर देता हूँ, जब खुलेगा मैं वीडियो रिज्यूम कर दूँगा। तो फाइनली ऑप्शन आ गया यहाँ पे कंटिन्यू का, तो मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक हमारा हो गया है। बस क्रैश ना हो जाए, थोड़ा बहुत गेम प्ले, इतनी मेहनत करिए तो भाई थोड़ा बहुत गेम प्ले तो मतलब बनता है ना। बेशक दो एफ पी एस तीन एफ पी एस में चले, पर ज़रूर यार थोड़ा बहुत तो चले, बस क्रैश ना हो जाए दोबारा से, तो मेहनत पे पानी फिर जाएगा। तो ब्लैक स्क्रीन आ गई है भाई। अगर क्रैश होता तो वो मतलब विंडो आ जाती क्रैश वाली जो आई थी पहले। तो मेरे ख्याल से लोडिंग में ही दिक्कत हो रही है कुछ। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा सा ट्राई मारते हैं अपना क्या जा रहा है, देखते हैं चलता है कि नहीं। बस वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी और तो कुछ नहीं है। चलिए एक बार और पॉज कर देते हैं भाई वीडियो को, और जब ये चलेगा तो रिज्यूम कर देंगे।
तो भाइयों ये जो गेम है वो नहीं चलेगा, तो ये ऑटोमेटिकली ही बंद हो गया, वो ब्लैक स्क्रीन आई थी उसके बाद। तो ये देखिए दोबारा से वही एरर आ गया। तो Intel i three, Intel i five, i five वालों के लिए बहुत ही दुखद खबर है कि ये गेम नहीं चलेगा। May be Intel i five tenth generation वाले में ये चल जाए, क्योंकि उसमें जो रजिस्टर्स होते हैं, जो कैपेसिटर रजिस्टर होते हैं बढ़ जाते हैं, तो उस वजह से ज़्यादा लोड को वो सहन कर सकता है। तो इसमें तो ये भाई नहीं चलेगा। देखिए राइट क्लिक करने पर ऑप्शन भी नहीं आ रहा यहाँ पे, पहले आता था ऑप्शन, तो अब ऑप्शन भी नहीं आ रहा। तो चलिए बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। और इस वीडियो का मेन कंक्लूजन यही है कि आप cyberpunk को जितने भी i five seventh generation, i five tenth generation, मतलब एट्थ जनरेशन तक के हैं, तो वो इस गेम को ट्राई ना करें, आपका डाटा वेस्ट हो जाएगा और आपकी जो है टाइम भी वेस्ट हो जाएगा। तो उस वो टाइम मैंने आपका बचा लिया यहाँ पे। तो इस गेम को बिल्कुल ट्राई ना करें और ये गेम नहीं चलेगा। चलेगा भी तो दो तीन एफ पी एस चलेगा, पाँच एफ पी एस आ जाएगी मैक्सिमम, तो उससे ज़्यादा प्लेएबल नहीं है ये गेम। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। और ये मतलब गेम में आपको एक nine forty M X graphics card है मेरे पास, तो उस nine forty M X graphics card में भी मतलब चला के देखेंगे। प्रोसेसर यही है intel i5 का सेवन जनरेशन, लेकिन उसमें ग्राफिक्स कार्ड आ जाएगा नाइन फोर्टी एम एक्स। तो वो देखते हैं, उसमें भी चला के देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में वही लेके आऊँगा, ठीक है। तो जितने भी भाई हैं मेरे जो ज़्यादा बड़ा ग्राफिक्स कार्ड नहीं है जिनके पास, छोटा मोटा है, जैसे नाइन फोर्टी एम एक्स हो गया, नाइन ट्वेंटी एम हो गया, जो लैपटॉप के ग्राफिक्स कार्ड हैं वो ज़्यादा पावरफुल नहीं होते इतने, पर उसमें चला के देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और इस तरह की वीडियो अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय, सयोनारा, शब्बा खैर।